Hello दोस्तों, this is Arohi और आजकी यस विडियो में बात करेंगे कि प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए यानि कि प्रेगनेंट होने के लिए गर्भ भारण करने के लिए कितनी बार संबन्द बनाई एक दिन में तो एक दिन में कितनी बार आपको लोग इन्टिमेट होना है, कितनी बार सेक्स करना है, इन्टिमेशन की प्रोसेस कितनी बार हुनी चाहिए, एक बार, दो बार, तीन बार, शार बार, यह confusion हार, एक कपल के वीच में रहता है, जो एक बेवी प्लाइन कर रहे है, तो इसका solution इस पूरे वीडियो में है, जरू से काफी जरूरी है आप अपना ovulation का period देख सकते हैं जिस time पे ज्यादा से ज्यादा जो है जर्ब धारन करना यानि कि करने का time active रहता है तो वो मैं next video में आपको बताऊंगी वो वीडियो भी आप जरूर देख लेना लेकिन मैं सबसे important बात यह है कि timing क्या होनी चाहिए अगर आप easily और जल्दी ही आप pregnancy करना चाहती है तो मौनिंग के time सबसे अच्छा रहता है मौनिंग के time पे मेल्स को पुरुषों को erection काफी ज़्यादा होता है और उस time पे अगर आप कंसीव करते हैं अगर आप intimate होते हैं तो उस time पे आपको एक healthy baby और जल्दी से जल्दी करने का तो सबसे अच्छा होता है morning period एक्सपर्स क्या करते हैं डॉक्तर क्या करते हैं कि आपको कंसीव करने के लिए सबसे healthy है कि आप दो या एक एक या दो बार करूं या एक दिन में आपको एक या दो बार करना है उसी के साथ साथ ही अगर किसी का sperm count कम है यानि कि कम स्पर्म बनता है तो उस कंडिशन में ये करना चाहिए कि आपको एक दिन का गया लेना चाहिए इसके साथ साथ ही आपको अपने डाइट पे ख्याल रखना होगा कि एसाथ सिफ फीमेर्स को नहीं मेल को ही करना होता है दोनों को अपने डाइट का ख्याल रखना होता है कैसे लगे वीडियो ज़रू लाइक करना है थेक्यों सो मच्छ अ यक्वा शर्माल रखना ही आपको यक्टो नहीं मेल को अंपको अपको